हेलो दोस्तों, welcome to online study point. तो दोस्तों आपके लिए मैं लेकर आ गया हूँ स्पोर्ट्स रिलेटेड 2018 के टॉप 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट करेंट अफेयर्स के क्वेश्चन। 50 अत्यंत महत्वपूर्ण खेलों से संबंधित हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और इस वीडियो में हम जनवरी 2018 से लेकर अभी तक यानी सितंबर तक के सारे जो 50 बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन बने स्पोर्ट्स से संबंधित सारे इस वीडियो में कवर करेंगे। और दोस्तों आप जैसे कि आप सबको पता है कि स्पोर्ट्स रिलेटेड खेलों से संबंधित हर एग्जाम में करेंट अफेयर्स रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है। और अभी जो रेलवे Group D एग्जाम चल रहा है दोस्तों, उसमें भी हर शिफ्ट में 2 से 3 क्वेश्चन Sports current affairs से रिलेटेड पूछा जा रहा है। ठीक है, ग्रुप डी, Group D के स्टूडेंट इस वीडियो को जरूर देखें लास्ट तक। साथ ही साथ अन्य सभी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए जो कि आपका 2018 में होने वाले हैं, SSC के किसी भी कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम हो, उन सभी में ये क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक इग्नोर ना करते हुए लास्ट तक जरूर देखें, आपके एग्जाम में जरूर मददगार और बेनिफिशियल साबित होगा। दोस्तों मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो आप Unacademy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड करके उसमें Online Study Point सर्च करके फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँ, तो उस लिंक पर डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पे बनाए गए मेरे द्वारा करंट अफेयर्स वीडियोज़ आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। ठीक है, और यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करें दोस्तों, चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि आपको इसी तरह डेली करेंट अफेयर्स और रेलवे और अन्य एग्जाम से रिलेटेड भी डेली वीडियोज़ मिलती रहे। और वीडियो अच्छा लगता है दोस्तों प्लीज़ लाइक जरूर करिए, टारगेट रखते हैं इसमें 10,000 लाइक्स का, तो प्लीज़ मोटिवेट करिए लाइक करके। और इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ जिनका भी अभी एग्जाम होने वाला आगामी, ताकि उनको हेल्प हो सके। तो सभी व्हाट्सएप और फेसबुक जितने स्टडी ग्रुप हैं हमें सभी में इस वीडियो को जरूर शेयर करिए। चलिए अब पहला क्वेश्चन है, किस पूर्व टेस्ट स्पिन गेंदबाज को भारतीय महिला क्रिकेट टीम का मुख्य कोच नियुक्त किया गया? इसका आंसर हो जाएगा रमेश पवार को। ठीक है, ये पूर्व टेस्ट स्पिन गेंदबाज, इनको भारतीय महिला क्रिकेट टीम का मुख्य कोच, मेन कोच नियुक्त किया गया है। और अगर बात करें यहाँ पे भारतीय महिला क्रिकेट टीम की, तो वर्तमान में कप्तान कौन है? मिताली राज है भारतीय महिला क्रिकेट टीम की। ठीक है, और दोस्तों आपको बता दें कि एल बुक पब्लिशर द्वारा रेलवे Group D एग्जाम के लिए एक इंपॉर्टेंट Pdf notes तैयार किया गया है, रिवीजन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट। यदि आपका आगे रेलवे Group D का एग्जाम है तो आप जरूर परचेज कर लें, मात्र 30 रुपये की बुक है। लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो उस लिंक पर क्लिक करके आप परचेज कर सकते हैं। देख लीजिए, रिवीजन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट बुक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, किस भारतीय खिलाड़ी ने एशियन गेम्स के 800 मीटर दौड़ स्पर्धा में गोल्ड मेडल हासिल किया है? तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका आंसर है मंजीत सिंह। ठीक है, मंजीत सिंह ने 800 मीटर दौड़ स्पर्धा में एशियन गेम्स में इन्होंने गोल्ड मेडल जीत लिया है, मंजीत सिंह। क्वेश्चन नंबर तीसरा है। और दोस्तों मैं बता दूं कि यदि आपको इसका Pdf फाइल चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिए। यदि आपके पास टेलीग्राम नहीं है तो प्ले स्टोर से टेलीग्राम एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए, उस लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल का, लिंक पे क्लिक करके आप ज्वाइन कर सकते हो। वहाँ पे आपको बहुत सारी Pdf फाइल्स मिलती हैं।
अगला क्वेश्चन है, भारत की सुधा सिंह ने अठारहवें एशियन गेम्स में महिलाओं की कितने मीटर स्टेपल चेज स्पर्धा में रजत पदक जीता है? आंसर है तीन हज़ार मीटर। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, भारतीय धावक हिमा दास ने अठारहवें एशियन गेम्स में महिलाओं की 400 मीटर रेस में अपना ही नेशनल रिकॉर्ड तोड़कर कौन सा पदक जीता है? इसका आंसर है रजत पदक। ठीक है, हिमा दास ने एशियन गेम्स में 400 मीटर रेस में अपना ही इन्होंने रिकॉर्ड तोड़ा, नेशनल रिकॉर्ड, और उन्होंने जीत लिया है रजत पदक हिमा दास। क्वेश्चन नंबर फाइव है, अठारहवें एशियन खेलों में भारत के किस खिलाड़ी ने शॉर्ट पुट में स्वर्ण पदक जीता? उत्तर है तेजिंदर पाल सिंह। तेजिंदर पाल सिंह ने शॉर्ट पुट में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है एशियन गेम्स में। ठीक है, और मैं बता दूं कि एशियन गेम्स से रिलेटेड हर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाने, इसलिए आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर हैं। हाल ही में वर्ल्ड स्क्वैश चैंपियनशिप का पुरुष सिंगल्स का खिताब किसने जीता है? आंसर है मोहम्मद अल सोरबगी। ठीक है, वर्ल्ड स्क्वैश चैंपियनशिप का पुरुष सिंगल खिताब किसने जीत लिया है? मोहम्मद अल सोरबगी। और ये मोहम्मद अल सोरबगी कहाँ के हैं? मिस्र के हैं। ठीक है, इजिप्ट के प्लेयर हैं ये। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ है, किस खिलाड़ी को test cricketer of the year चुना गया है? ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। स्टीव स्मिथ। स्टीव स्मिथ को भी हाल ही में test cricketer of the year चुना गया है। क्वेश्चन नंबर एट्थ है, कौन सा देश महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2018 की मेजबानी करेगा? तो ये करेगा वेस्ट इंडीज। ठीक है, West Indies T twenty world cup 2018 की मेजबानी करेगा, अभी जो नवंबर में होने वाले हैं ये। अगला क्वेश्चन है, दक्षिण अफ्रीका में आयोजित जोहान्सबर्ग कॉमनवेल्थ रेसलिंग चैंपियनशिप में भारत ने कितने गोल्ड मेडल जीते हैं? तो भारत ने इसमें टोटल 10 गोल्ड मेडल जीते हैं। ठीक है, ये कहाँ पे हुआ? दक्षिण अफ्रीका में जोहान्सबर्ग में होते हैं। यहाँ पे ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कॉमनवेल्थ रेसलिंग चैंपियनशिप कहाँ पे हुआ है? तो वो दक्षिण अफ्रीका के जोहान्सबर्ग, जिसमें भारत में जो भारत ने टोटल 10 गोल्ड मेडल जीते हैं। क्वेश्चन नंबर टेंथ है, रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर फ्रेंचाइजी द्वारा आईपीएल 2018 के लिए कितने करोड़ रुपए में रिटर्न होने के साथ विराट कोहली आईपीएल इतिहास के सबसे महंगे खिलाड़ी बन गए हैं? 17 करोड़ रुपए। ठीक है, विराट कोहली 17 करोड़ रुपए। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ है, किस भारतीय शूटर ने अगस्त 2018 को इंडोनेशिया के जकार्ता एशियाई खेलों में 2018 में पुरुषों के 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में रजत पदक जीता है? उत्तर हो जाएगा दीपक कुमार। ठीक है, दीपक कुमार ने जो है तो इन्होंने जो अभी एशिया एशियन गेम्स हो रहे थे इंडोनेशिया में, तो 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में इन्होंने रजत पदक जीता है दीपक कुमार। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है, राही सरनोबत ने एशियन गेम 2018 में 25 मीटर पिस्टल इवेंट में कौन सा पदक जीता? इसका आंसर है स्वर्ण पदक। ठीक है, गोल्ड मेडल जीता है राही सरनोबत ने एशियन गेम 2018 में। यहाँ पे भी याद रखना है आपको, 25 मीटर पिस्टल इवेंट में इन्होंने जीता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 13, एशियाई खेलों में पारंपरिक मार्शल आर्ट कुरास में भारत की किस खिलाड़ी ने महिलाओं के बावन वर्ग किलोग्राम में रजत पदक जीता है? तो ये पिंकी बलहारा, पिंकी बलहारा जो है एशियन खेलों में पारंपरिक मार्शल आर्ट कुरास में बावन किलोग्राम वर्ग में इन्होंने रजत पदक जीता है, ठीक है, रजत पदक। अगला क्वेश्चन है, किस महिला एथलीट ने अगस्त 2018 को एशियन गेम्स में लंबी कूद यानी लॉन्ग जंप में रजत पदक जीत लिया है? आंसर है नीना वाराकिल। नीना वाराकिल ने जो तो अगस्त 2018 में एशियन गेम्स में लंबी कूद यानी लॉन्ग जंप में रजत पदक जीत लिया है। अगला क्वेश्चन है, किस देश ने महिला हॉकी वर्ल्ड कप 2018 का चौदहवां संस्करण जीता है? तो महिला हॉकी वर्ल्ड कप 2018 जीत लिया है नीदरलैंड ने। किसने? नीदरलैंड ने। ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है दोस्तों, किस खिलाड़ी ने एशियाई खेल 2018 के पहले दिन गोल्ड मेडल अर्जित किया है? तो भारत की तरफ से एशियन गेम्स में पहला गोल्ड मेडल बजरंग पूनिया, ठीक है, बजरंग पूनिया पहलवान है ये। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, किस देश में एशियाई खेल 2018 आयोजित किया गया? तो आयोजित किया गया दोस्तों इंडोनेशिया में, ठीक है। इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता और पोलेमबैंग में जो है तो इंडोनेशिया गेम्स दो अठारह, ओ एशियाई गेम्स दो अठारह हुआ है जकार्ता और पोलेमबैंग में, ठीक है। भिन्न भिन्न काका और अतुंग, भिन्न भिन्न काका और अतुंग इसका शुभंकर था, तो ये भी आपको याद रखना है शुभंकर। क्वेश्चन नंबर एटीन है, किस भारतीय महिला खिलाड़ी ने एशियाई खेलों के 50 किलोग्राम फ्री स्टाइल कुश्ती के इतिहास में गोल्ड मेडल जीतकर रिकॉर्ड कायम कर दिया है? तो विनेश फोगट, ठीक है, विनेश फोगट। आपको बता दें कि इन्होंने जो है तो एशियन गेम्स में 50 किलोग्राम फ्री स्टाइल कुश्ती के इतिहास में गोल्ड मेडल जीतकर इन्होंने रिकॉर्ड बना दिया है। क्वेश्चन नंबर 19 है, भारतीय धावक मोहम्मद अनस याहिया ने अगस्त दो अठारह को अठारहवें एशियन गेम्स में 45.69 सेकंड में पुरुषों की कितने मीटर रेस पूरी कर रजत पदक जीत लिया है? तो इन्होंने जीत लिया है 400 मीटर में, ठीक है। क्या नाम है? धावक मोहम्मद अनस याहिया। अगला क्वेश्चन है, भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी अजय जयराम ने 12 अगस्त को वियतनाम ओपन में कौन सा पदक अपने नाम किया? जीत लिया है रजत पदक। खिलाड़ी का नाम है अजय जयराम, ठीक है। भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी अजय जयराम ने 12 अगस्त अठारह को वियतनाम ओपन में कौन सा पदक जीत लिया है? रजत पदक। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है दोस्तों, भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी ये तो हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं इक्कीस नंबर का, किस भारतीय निशानेबाज ने 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में गोल्ड मेडल जीता है? जिसका आंसर है सौरभ चौधरी, ठीक है। सौरभ चौधरी ने जो तो भारतीय निशानेबाज 10 मीटर एयर राइफल पिस्टल स्पर्धा में इन्होंने गोल्ड मेडल जीत लिया है सौरभ चौधरी। अगला क्वेश्चन है, टेस्ट क्रिकेट रैंकिंग में बल्लेबाजी में किस खिलाड़ी को टॉप स्थान हासिल हुआ है? इसका आंसर है विराट कोहली, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, भारत के किस खिलाड़ी पंद्रह वर्षीय खिलाड़ी ने निशानेबाजी की डबल ट्रैप स्पर्धा में रजत पदक जीता है? इसका आंसर है Shardul Vihan, Shardul Vihan. Question number twenty four है, भारतीय धावक धरुण अय्यास्वामी ने पुरुषों की 400 मीटर बाधा दौड़ में 49.45 सेकंड का अपना ही नेशनल रिकॉर्ड तोड़कर अठारहवें एशियन गेम्स में कौन सा पदक जीत लिया है? तो जीत लिया रजत पदक, ठीक है, रजत पदक। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है दोस्तों, अंकिता रैना ने किस खेल में एशियन गेम्स के कांस्य पदक जीता है? तो टेनिस में जीता है, ठीक है। अंकिता रैना ने जो तो एशियन गेम्स में पाँचवें दिन कांस्य पदक जीता है टेनिस में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, एशियन गेम्स के इतिहास में गोल्ड पदक, गोल्ड मेडल जीतने वाले पहले भारतीय जेवलिन थ्रोवर नीरज चोपड़ा ने अपना पदक किस दिवंगत पूर्व प्रधानमंत्री को समर्पित किया है? तो अटल बिहारी वाजपेयी जी को। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है दोस्तों, किस भारतीय क्रिकेटर ने अपने डेब्यू टेस्ट मैच में पाँच कैच लेकर रिकॉर्ड बनाया है? तो ऋषभ पंत ने। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, भारतीय महिला खिलाड़ी, भारतीय महिला टीम की किस अनुभवी तेज गेंदबाज ने अगस्त दो अठारह को टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है? झूलन गोस्वामी ने जो तो ये रिटायर हो गई हैं। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने अठारहवें एशियन गेम्स में महिलाओं के तीन हज़ार मीटर स्टीपल चेज दौड़ में रजत पदक जीतने वाली धावक सुधा सिंह को तीस लाख रुपए और राजपत्र अधिकारी का पद देने की घोषणा किया है? यूपी गवर्नमेंट ने, ठीक है, उत्तर प्रदेश सरकार ने। क्वेश्चन नंबर थर्टी है, अठारहवें एशियन गेम्स में भारत के किस खिलाड़ी ने ट्रिपल जंप प्रतियोगिता में गोल्ड मेडल जीता है? अपरिंदर सिंह ने, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अपरिंदर सिंह ने। अपरिंदर सिंह ने जो है तो ट्रिपल जंप प्रतियोगिता में गोल्ड मेडल जीत लिया है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, किस देश के सलामी बल्लेबाज कॉलिस मुनरो अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी क्रिकेट में तीन शतक लगाने वाले पहले खिलाड़ी बन गए हैं? न्यूजीलैंड के, ठीक है, कॉलिस मुनरो जो है, कॉलिस मुनरो ये न्यूजीलैंड के हैं, ये तीन शतक लगाने वाले पहले खिलाड़ी बन गए हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों, किस देश ने अप्रैल 2018 में दुनिया के पहले बेबी ओलंपिक्स आयोजित करने की योजना का घोषणा किया है, जिसमें दो से चार साल तक के बच्चे हिस्सा ले सकेंगे? तो इसका आंसर है बहरीन। अगला क्वेश्चन थर्टी थ्री, हाल ही में किस देश ने लंबी दूरी के धावक सोलोमन डोक्सिया ने मुंबई मैराथन में पुरुष वर्ग का खिताब अपने नाम किया है? इथोपिया के हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, किस टीम ने राजस्थान को इकतालीस रन से शिकस्त देकर पहली बार सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी अपने नाम की है? दिल्ली ने, ठीक है, दिल्ली ने जो है तो राजस्थान को इकतालीस रन से शिकस्त देकर पहली बार सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी अपने नाम की है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, किस टीम ने हाल ही में पहली बार रणजी खिताब जीता है? तो ये भी बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, विदर्भ ने, विदर्भ ने पहली बार रणजी खिताब जीता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, एशियाई खेलों में किस भारतीय महिला खिलाड़ी ने 200 मीटर दौड़ में सिल्वर मेडल जीता है? इसका आंसर है दुती चंद, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है, आईसीसी की ताज़ा टीम रैंकिंग में भारतीय टीम टेस्ट में पहले, वनडे में दूसरे और टी ट्वेंटी में किस नंबर पर? टी ट्वेंटी में तीसरे नंबर पर है। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, हाल ही में किस बल्लेबाज ने टेस्ट क्रिकेट छक्के के साथ अपने पहले रन बनाने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी बन गए हैं? तो Rishabh Pant. Question number thirty nine है दोस्तों, किस भारतीय किस भारतीय महिला तेज गेंदबाज ने अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा कर दिया है? इसका आंसर है झूलन गोस्वामी, ठीक है, झूलन गोस्वामी। अगला क्वेश्चन है, किस भारतीय महिला धाविका ने एशियाई खेलों को 400 मीटर दौड़ में नए राष्ट्रीय रिकॉर्ड के साथ सिल्वर मेडल जीता? हिमा दास। अगला क्वेश्चन है, भारत के खिलाफ पहले मैच में उतरने के साथ इंग्लैंड टीम क्रिकेट इतिहास में कितने टेस्ट मैच खेलने वाली पहली टीम बन गई है? एक हज़ार टेस्ट। अगला क्वेश्चन है, विनेश फोगट ने एशियाई खेलों में कौन सा पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान बनकर इतिहास बनाया है? गोल्ड मेडल जीता है इन्होंने। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री है, किस भारतीय खिलाड़ी ने एशियाई खेलों की घुड़सवारी प्रतियोगिता में सिल्वर मेडल जीता है? आंसर है फवाद मिर्जा। ठीक है, फवाद मिर्जा ने एशियाई खेलों में घुड़सवारी प्रतियोगिता में इन्होंने सिल्वर मेडल जीता है, Fawad Mirza. Question number forty four है, बीसीसीआई ने डोप टेस्ट में फेल हुए यूसुफ पठान पर कितने महीनों का प्रतिबंध लगा दिया है? पाँच। अगला क्वेश्चन है, अठारहवें एशियन गेम्स में पुरुषों की कितने मीटर रेस में भारत के मंजीत सिंह ने गोल्ड मेडल जीत लिया है? तो इन्होंने जीता है दोस्तों 800 मीटर में। ठीक है, 800 मीटर में। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स है, इंडोनेशिया के जकार्ता में दो हज़ार अठारह एशियाई खेलों के उद्घाटन समारोह में भारत के ध्वजवाहक कौन थे? नीरज चोपड़ा थे भारतीय टीम के ध्वजवाहक। और अगला क्वेश्चन दोस्तों फोर्टी सेवन, किस भारतीय खिलाड़ी ने एशियाई खेलों में हेप्टाथलॉन में गोल्ड मेडल जीता है? स्वप्ना बर्मन ने जीता है। ठीक है, स्वप्ना बर्मन ने हेप्टाथलॉन में गोल्ड मेडल जीता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट है, किस खिलाड़ी को ICC one day cricketer of the year से पुरस्कार सम्मानित किया गया? विराट कोहली को ICC one day cricketer of the year से पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन है, आईसीसी यानी इंटर अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद द्वारा जनवरी दो हज़ार अठारह को जारी बल्लेबाजों की टेस्ट रैंकिंग में भारतीय कप्तान विराट कोहली कितने स्थान पर हैं? तो ये तीसरे स्थान पर हैं। लास्ट क्वेश्चन है, मानव ठक्कर नवीनतम विश्व टेबल टेनिस रैंकिंग में किस स्थान पर पहुंच गए हैं? पहुंच गए हैं दूसरे स्थान पर। ठीक है, तो ये थे दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट करेंट अफेयर्स दो हज़ार अठारह खेलों से संबंधित बहुत महत्वपूर्ण करेंट अफेयर्स। आई होप आपके एग्जाम में हेल्पफुल होगा। तो प्लीज़ ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर जरूर कर दें और हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करें चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि आपको ऐसी डेली वीडियोस मिलती रहे। और दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो, आपका आगामी एग्जाम्स के लिए all the best. Thank you. जय हिंद, जय भारत।